इस्राइल पर हमास ने रॉकेट से टाबर तोड बड़े अटाक किये हैं दमाका इतना जूरदार था कि हमले के बाद लोग इधर उधर भागने लग गए इस्राइल में लोगों को घरों में रहने की अपील की गई है गाजा पट्टी से इस्राइल पर रॉकेट दागे गए हमास के हमले में एक आदमी की मौत की भी खबर मिल रही है इस्राइल के पीम ने जवाबी कारबाई का निर्देश भी दे दिया है और इस्राइल में लगातार साइरन बॉनिंग दी जा रही है तो आपको बताएं जानकारी जो मिल रही है एक साथ हमास की ओर से जो की इस्लामिक चर्मपत्ती ओर्गनाइज़िचन है पांच हजार रॉकेट ऐसे हैं जो की दागे गए है और उनी से जुड़ी हुई यह तस्वीर भी इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं आलगी इस्राइल ने भी अब हमास को कह दिया है कि अब अन्जाम भुगतने के लिए तुम भी तयार रहो इस्राइल की तरफ से भी हमले का आदेश रब दे दिया गया है तो यह दोनों ही मुलक जो हैं वो युद के मुहाने पर खड़े हैं प्लालतीन दस्विरे यह आपकी टीवी स्कून पर देखें किस तरीके से पांच जो यह हजार रॉकेट से अटाक किये गए हैं एक आदमी की मौत हुई है वही हमास की ओर से जब्मेदारी ली गई है और जादा जानकारी के लिए हम रुक कर लेंगे हमारे सायोगी नीरज भी हमारे साथ जुड़गे है नीरज गुरिल्ला वार्ट जैसी सिती है कहीं ऐसा तो नहीं है कि यह जो तुफान आने वाला है उसके पहले की शांती है देखे तुफान ने इसराइल ने सबसे पहली बात कि इसराइल ने व्यूद की घोसना कर दे स्टेट आफ वार का सिट्वेसन अनाउंस कर दिया है और माया का दोस एक अधिकारी हैं जो कि भारत में भी थी इसराइली एमबैसी में उन्होंने एक छोटा सा ट्वीट किया अपसे थोड़ी तेर पहले कि तीन घंटे से लगातार साहरन की आवाजे रौकेट की तस्वीरे आपने देखे होंगी जो गाजा की तरफ यानी हमास की तरफ से जो इसराइल के शहरों पे खासकर तेल अवीव और इसरा साल है जो न्यू जेटिन इंडिया के दर्सक है उन्हें बता दे कि गाजा का पूरा का पूरीया पूरा एरिया जो है वो ब्लॉकेट है पिछले 15 साल से इसराइल की तरफ से इजिप्ट ने भी ब्लॉकेट कर रखा है और इसराइल ने गाजा में अनिम्प्लॉइमेंट बह हयावा है और जिस सथिकारी का मैंने जिक्र किया जो कि भारत में इजराइली दूतावास में डिप्टी चार्ज ऑफ मिशन थी यानि डिप्टी थी वो यहां दूतावास में उन्होंने कहा है कि वो लोग सुरक्षित हैं और हर तरह का आप्टेट उनकी तरफ से दिया नीरज ये भी बताईए क्योंकि कहा जा रहा है न सिर्फ रॉकेट से अमला किया गया है बलकि कुछ कटरपंथी कह लिजे आतंकवादी कह लिजे जिस भी भाशा में वहाई से कहा जाता हूँ कि इसराइल के अंदर कुछ कटरपंथी का भी अप्रवेश हो चुका है जो कि अवैद रूप से वहाँ पर गुसे हैं तो ऐसी भी कुछ खबर मिल रही है क्या देखिए दो हजार साथ से यानि पिछले पंदरह साल से हमास के कबजे के बाद गाजा को ब्लॉक करने का एक सबसे बड़ा इसराइल का मकसद यही था कि गाजा से जो मिलिटेंट है वो प्र विल्कुल बीरे जाव और कोई पहली बार नहीं जब कि इस तरीके से गाजा पट्य और वेस्ट बैंक से हमास के मिलिटेंट्स ने इसराइल में एंट्री वी दो देखे बारत में इसराइल राज़दूत ने ट्वीट करके काया कि गाजा से इसराइल पर हमला हुआ है इसर रॉकेट और जमीन से हमला किया गया तो ये बड़ी खबर इस वक्त के आपको बता रहे हैं इसराइल के राजदूर जो कि बारत में